हे स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Neurulation, इवेंट्स ऑफ neurulation, जो कि आज का हमारा टॉपिक है। अब neurulation क्या होता है और ये इवेंट कब होता है, इसके अंदर कौन से स्टेप्स होते हैं, क्या चीज़ें फॉर्म होती हैं, क्या चीज़ें बनती हैं, ये सब कुछ इस वीडियो में आप जानेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को और आज के इस टॉपिक को। Neurulation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है, जो डेवलपिंग यंग वन है, उसके अंदर नर्वस सिस्टम डेवलप होता है, तो वो प्रोसेस neurulation कहलाता है। Neurulation is a process by which the neural plate forms, eventually becomes neural tube which give rise to the brain and spinal cord. तो यहाँ से हमारे पास ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बन रहे हैं और वो किससे बनते हैं, वो एक न्यूरल प्लेट से बनते हैं। अब ये न्यूरल प्लेट क्या है, न्यूरल ट्यूब क्या है, इसको हम आगे समझते हैं। सबसे पहले एक बात आप सब समझ लें कि ये जो प्रोसेस है ये एक्चुअली organogenesis के अंदर आता है। तो आपने पढ़ा है कि आपके पास सबसे पहले जो फर्टिलाइजेशन होती है तो उसके बाद जाइगोट बनता है और जाइगोट के बाद जो है आपके पास मोरुला, ब्लास्टुला और उसके बाद गैस्ट्रुला जो है वो बन जाता है। तो आपने गैस्ट्रुलेशन के प्रोसेस के अंदर पढ़ा कि आपके पास जो गैस्ट्रुला बनता है उस गैस्ट्रुला के अंदर तीन लेयर्स होती हैं। एक लेयर आपके पास होती है एक्टोडर्म जो कि ऊपर होती है और उसके बाद यहाँ से बीच में जो है वो मीजोडर्म पाई जाती है और यहाँ पे नीचे वाली साइड पे एंड में जो है वो आपके पास एंडोडर्म लेयर मौजूद होती है। तो ये आपने गैस्ट्रुलेशन के अंदर प्रोसेस के अंदर देखा था। तो इस गैस्ट्रुला में यानी कि एम्ब्रियो में जो आपके पास एक्टोडर्म की जो लेयर है, ये जो ब्लू कलर से आपको दिख रही है ये एक्टोडर्म की लेयर है और इस एक्टोडर्म से जो है वो नर्वस सिस्टम बनने वाला है। आपने इनका फेट पढ़ लिया है कि तीनों लेयर से जो है कौन से सिस्टम्स बनने वाले हैं। तो आपने पढ़ा था कि एक्टोडर्म से क्या बनने वाला है, एक्टोडर्म से नर्वस सिस्टम बनेगा। तो एक्टोडर्म से नर्वस सिस्टम किस तरह से बनेगा ये हम इस प्रोसेस में पढ़ते हैं। Neurulation में इस एक्टोडर्म लेयर से नर्वस सिस्टम किस तरह से बनेगा वो हम प्रोसेस यहाँ पर पढ़ते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा कि यहाँ पर जो सेल्स मौजूद हैं, यहाँ पर जो मीजोडर्म है उस मीजोडर्म से एक छोटा सा स्ट्रक्चर, एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होता है जिसे हम कहते हैं नोटोकॉर्ड। ये नोटोकॉर्ड जो है ये एक्चुअली मीजोडर्म से जो है वो ड्राइव हो रहे हैं। तो यहाँ से मीजोडर्म से नोटोकॉर्ड जब डेवलप हो जाएगी तो इस नोटोकॉर्ड के पास में मौजूद जो सेल्स हैं उन सेल्स के अंदर रैपिड डिवीजन होगी और वहाँ पर वो सेल्स जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएंगे। उसकी वजह से ये जो एक्टोडर्म की लेयर है वो उस जगह पर थोड़ी सी मोटी हो जाएगी और वहाँ पर जो सेल की डिवीज़न है वो थोड़ी बढ़ जाएगी और उस सेल की डिवीज़न का जो बढ़ना है वो इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से अब नर्वस सिस्टम डेवलप होने वाला है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि नर्वस सिस्टम कहाँ पे डेवलप होता है, जहाँ पे नोटोकॉर्ड मौजूद होगा उसकी ऊपर वाली जो आपके पास एक्टोडर्म की लेयर है वो जगह जो है उस जगह से ये नर्वस सिस्टम की शुरुआत जो है होती है।
तो अब यहाँ पर हम आते हैं अब ये प्रोसेस किस तरह से होगा इसको यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके पास ये जो है ये एक्टोडर्म की लेयर है और ये आपके पास जो है वो नोटोकॉर्ड आपको दिख रही है। अब इस नोटोकॉर्ड के ऊपर वाली जो एक्टोडर्म की लेयर है, इस लेयर के अंदर पहले तो थिकनिंग हुई, ये लेयर जो है वो मोटी हो गई। अब उसके बाद इसका जो बीच वाला हिस्सा है, जो सेंट्रल हिस्सा है, वो नीचे जाना शुरू हो जाएगा। अब सेंट्रल हिस्सा इसका नीचे जाएगा और ये साइड जो है इसकी ये ऊपर उठना शुरू हो जाएंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर ये एक ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ पर एक चैनल बन जाएगा, एक पूरा ग्रूव बन जाएगा, जिसे हम न्यूरल न्यूरल ग्रूव कहते हैं। तो अब यहाँ पर ये न्यूरल ग्रूव जो है ये बन चुका है, इसे हम न्यूरल ग्रूव कहते हैं और ये न्यूरल ग्रूव यहाँ पर बन चुका है। और इसके जो एंड है, ये एंड आपके पास यहाँ पर न्यूरल क्रेस्ट सेल से यहाँ पर भरे होते हैं। न्यूरल क्रेस्ट सेल जो है ये क्या है, ये हम इसको आगे ही डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर न्यूरल क्रेस्ट सेल जो है ये क्या है और इनका रोल क्या है। सबसे पहले तो आपके पास न्यूरल प्लेट बन गई और ये न्यूरल प्लेट से जो है आगे चल के आपके पास ये स्ट्रक्चर बन गया जिसे हम न्यूरल ग्रूव कहते हैं। अब जब ये न्यूरल ग्रूव बन जाएगा तो आहिस्ता आहिस्ता इसके दोनों एंड जो है ये ज्वाइन हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपके पास ये एक तरह का ट्यूब इस तरह से बन जाएगा और ये ट्यूब न्यूरल ट्यूब कहलाता है। अब न्यूरल ट्यूब यहाँ पर बन चुका है और ये एंड जो है इसके जो एंड होंगे वो आपस में यहाँ पर मिलकर एक यहाँ पर शीट बना लेंगे, जो कि आपके पास वही लेयर है एक्टोडर्म, जिस एक्टोडर्म से ये ड्राइव हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या हुआ कि एक आपके पास एक्टोडर्म की लेयर थी जिसमें से न्यूरल प्लेट बनी और न्यूरल प्ले, प्लेट जो है वो नीचे जाकर न्यूरल ग्रूव बना लिया उसने, और जब न्यूरल ग्रूव बन गया तो वो आगे चल के कन्वर्ट हो गया न्यूरल न्यूरल ट्यूब के अंदर, और उसके बाद ये एक्टोडर्म फिर से अपनी जगह पर सेम टू सेम मौजूद होगी। तो एक्टोडर्म के अंदर कोई चेंजेस नहीं आई, सिर्फ एक्टोडर्म का एक पार्ट जो है वो नीचे चला गया और उससे क्या बन गया, न्यूरल ट्यूब बन गया। अब ये न्यूरल ट्यूब जो होगा इससे आपके पास ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बनेंगे और बाकी के जो कंपोनेंट्स हैं वो यहाँ पर कुछ और सेल्स होंगे जिसे हम कहते हैं न्यूरल क्रेस्ट सेल्स। इन सेल से बाकी के स्ट्रक्चर्स बनेंगे नर्वस सिस्टम के, और वो हम आगे देखते हैं कि किस तरह से बनेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस है। अब यहाँ पर इसको पढ़ते हैं कि neurulation ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर न्यूरल प्लेट बनती है, यानी कि जो एक्टोडर्म है उसके अंदर से एक्टोडर्म जो है वो थोड़ी सी थिक होकर एक प्लेट बना लेगी जिसे न्यूरल प्लेट कहते हैं, और इवेंचुअली बिकम्स न्यूरल ट्यूब। और उसके बाद वो न्यूरल प्लेट जो है वो जब नीचे जाएगी तो आपके पास एक तरह का न्यूरल ट्यूब जो है वो बन जाएगा, और उस न्यूरल ट्यूब से जो है वो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के जो पार्ट्स हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, वो इस न्यूरल ट्यूब से बनेंगे। During the third week of development, development के थर्ड वीक में ectoderm thickens in the mid line, तो एक्टोडर्म जो है वो एक्चुअली थिक हो जाती है। देखें ये, ये आपके पास जो है neurulation की पहले डेफिनेशन बताई गई है, उसके बाद बताया गया है कि एक्टोडर्म जो है वो सबसे पहले थिक हो जाती है, एक्टोडर्म थिक होगी तो उससे न्यूरल प्लेट बन जाएगी। अब न्यूरल प्लेट यहाँ पर बन चुकी है और उसके बाद न्यूरल प्लेट जो है वो फोल्ड होगी इनवर्ड, और फोल्ड होते होते उसके अंदर से जो है वो इस तरह से न्यूरल ग्रूव जो है वो बना लेगी। तो न्यूरल प्लेट के बाद क्या बना, न्यूरल ग्रेव ग्रूव्स बने। न्यूरल ग्रूव बनने के बाद उसकी जो है वो एक्चुअली ये एम्ब्रियो के मिड लाइन के बीच में मौजूद होते हैं, यानी कि ये एम्ब्रियो के मिड लाइन में इस तरह से ये न्यूरल ग्रूव यहाँ पर बन चुका होगा। तो अब ये मिड लाइन के अंदर ये न्यूरल ग्रूव बन गया और उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ देखें, और जो न्यूरल फोल्ड होंगे वो एलिवेट होना शुरू हो जाएंगे। अब देखें यहाँ पर आपके पास जो इस तरह का जो स्ट्रक्चर है इसके अंदर ये टॉप वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं ये न्यूरल फोल्ड कहलाते हैं। तो ये न्यूरल फोल्ड जो है ये आपस में जुड़ना शुरू हो जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता ये ग्रूव जो है ये आपस में एक तरह का यहाँ से ट्यूब बन जाएगा और ये न्यूरल ट्यूब कहलाता है। और आपके पास जो न्यूरल फोल्ड हैं ये, ये आपस में क्या होंगे, जुड़ जाएंगे। तो इस तरह से ये पहले तो एलिवेट होंगे, ऊपर जाएंगे और अप्रोच ईच अदर यानी कि आपस में ये फोल्ड जुड़ जाएंगे और जब ये फोल्ड जुड़ जाएंगे तो नीचे आपके पास एक न्यूरल ट्यूब बन जाएगी। अब ये न्यूरल ट्यूब जो है इससे आपके पास स्ट्रक्चर्स बनेंगे नर्वस सिस्टम के। As the neural tube is forming some cells of some of the cells at the edges of the neural plate start break down and migrate to form the neural crest. और कुछ सेल जो है वो न्यूरल प्लेट के नीचे कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो कि न्यूरल क्रेस्ट सेल्स कहलाते हैं, वो थोड़ा सा साइड में होकर कुछ दो रॉड्स जो है वो बन जाती हैं या फिर वो साइड में होकर थोड़ा सा माइग्रेट कर जाते हैं और उन्हें न्यूरल क्रेस्ट सेल्स कहते हैं। तो इस स्ट्रक्चर के अंदर भी आपको ये जो है बीच अंदर, बीच के अंदर जो ये आपको प्लेट दिख रही है, ये प्लेट जो है ये आपके पास न्यूरल क्रेस्ट है और इससे आगे चल के ये आपके पास न्यूरल क्रेस्ट सेल जो है ये अलग हो गए हैं, जिसकी वजह से इसमें से कुछ स्ट्रक्चर्स बनेंगे नर्वस सिस्टम। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि आपके पास सबसे पहले क्या है, ये न्यूरल प्लेट जो है ये किससे बनी, ये एक्टोडर्म से ये एक न्यूरल प्लेट बनी है। उसके बाद इसमें इसका बीच वाला हिस्सा जो है वो नीचे जाएगा और यहाँ से ये आपके पास फोल्ड बन जाएंगे। इन फोल्ड्स को हम कहते हैं न्यूरल फोल्ड। तो यहाँ पर ये न्यूरल फोल्ड हैं और ये न्यूरल फोल्ड आहिस्ता आहिस्ता आपस में मिल जाएंगे और नीचे आपके पास एक स्ट्रक्चर बन जाएगा जिसे हम न्यूरल ट्यूब कहते हैं। तो अब ये न्यूरल ट्यूब बन चुका है और इसमें से कुछ सेल यहाँ पर मौजूद होंगे जो कि यहाँ पर माइग्रेट करके साइड में आ जाएंगे और ये साइड वाले जो सेल्स हैं ये न्यूरल क्रेस्ट सेल कहलाते हैं या फिर न्यूरल क्रेस्ट कह सकते हैं इसे। तो इस तरह से एक्चुअली ये पूरा जो प्रोसेस है ये पूरा प्रोसेस परफॉर्म हो रहा है इस एम्ब्रियो के अंदर और इसके अंदर यहाँ पर बीच के अंदर जो आपके पास लेयर है और वो लेयर कौन सी है, वो लेयर है एक्टोडर्म। उस एक्टोडर्म के अंदर ये सारी चेंजेस हो रही हैं और अब देखें यहाँ पर इस तरह से ये न्यूरल ग्रूव और न्यूरल प्लेट जो है वो इस तरह से बनकर न्यूरल ट्यूब बन जाता है, जिसकी वजह से आपके पास नर्वस सिस्टम बनता है। अब मेन जो पार्ट्स हैं ब्रेन ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जो नर्वस सिस्टम के मेन पार्ट्स हैं वो आपके पास किससे बने हैं? वो बने हैं न्यूरल ट्यूब से। बाकी के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो किससे बनेंगे? वो न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनेंगे। Neural crest will eventually give rise to various cell types. बहुत सारे सेल के टाइप्स जो है वो इस न्यूरल क्रेस्ट से बनेंगे, जैसे कि क्रेनियल और स्पाइनल नर्व्स। क्रेनियल नर्व और स्पाइनल नर्व जो भी आपके पास आपने पढ़ी हैं, कुछ ब्रेन के अंदर से नर्व्स निकलती हैं, वो नर्व जो है क्रेनियल नर्व कहलाती हैं। कुछ स्पाइनल कॉर्ड से जो है वो नर्व्स ओरिजिनेट होती हैं, वो नर्व्स स्पाइनल नर्व्स कहलाती हैं। तो क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स ये दोनों क्रेस्ट सेल से बनती है। और कुछ स्कल के कंपोनेंट, यानी कि आपके पास जो फेस है आपका, जो स्कल है, जो स्केलेटन है, फेस वाले फेस के अंदर जो भी हड्डियां हैं उसके भी कुछ कंपोनेंट्स जो है वो इस न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनते हैं। तो इस तरह से न्यूरल क्रेस्ट सेल कुछ पिगमेंट सेल्स भी बना रहा है और कुछ स्कल के कंपोनेंट्स भी बना रहा है और क्रेनियल और स्पाइनल नर्व्स भी इस क्रेस्ट सेल से बन रहे हैं। As the neural tube forms also undergo segmentation forming distant region that give rise to different parts of the nervous system. तो जैसे ही न्यूरल ट्यूब बनता है उसके अंदर से सेगमेंटेशन होती है, उसके सेगमेंट्स बनते हैं और वो डिफरेंट पार्ट्स बनाते हैं नर्वस सिस्टम के। तो इस तरह से जो दो स्ट्रक्चर्स हैं, न्यूरल क्रेस्ट सेल्स और बाकी के न्यूरल ट्यूब जो है, ये मिलकर नर्वस सिस्टम को बना रहे हैं। तो न्यूरल ट्यूब का जो एंटीरियर एंड है, जो आगे वाला एंड है, उस एंड से ब्रेन बनेगा और पोस्टीरियर इन एंड जो है, पीछे वाला एंड जो है न्यूरल ट्यूब का, उससे आपके पास स्पाइनल कॉर्ड बनेगी। तो the neural tube eventually closes and both ends with the cranial head and the closing first followed by the tail. तो इस तरह से आपके पास यहाँ पर क्या होगा, न्यूरल ट्यूब ये ब्रेन बनाने के बाद जो है ये क्लोज हो जाएगा और बोथ एंड से, दोनों एंड से ये क्लोज होगा, हेड और टेल दोनों एंड से ये क्लोज हो जाएगा। न्यूरल क्रेस्ट सेल और न्यूरल क्रेस्ट जो है इससे क्या बनने वाले हैं, ये क्या है, इसको डिस्कस करते हैं। During embryonic development neural crest is a transient highly migratory population of cells. ये एक्चुअली हाईली माइग्रेटरी पॉपुलेशन है सेल्स की, यानी कि ये सेल्स जहाँ पर बनते हैं वहाँ से ये माइग्रेट करते हैं और बहुत ज़्यादा जो स्ट्रक्चर्स हैं बॉडी के वो बना रहे होते हैं। तो ये माइग्रेटरी सेल्स हैं जो कि वहाँ उस स्ट्रक्चर उस जगह पर बनते हैं, न्यूरल प्लेट से जो है ये बनते हैं और उसके बाद ये अराइज हो वहाँ से निकल कर बहुत सारे डिफरेंट जो सेल हैं और टिश्यूज़ के टाइप्स बनाते हैं। तो अब न्यूरल क्रेस्ट सेल्स कौन कौन से स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं वो यहाँ पर पूरी एक टेबल दी हुई है, इसको आप देख लें, यहाँ पर पढ़ लें कि क्रेनियल नर्व्स और गैंग्लिया जो है sensory and autonomic ganglia of the cranial nerves. Cranial nerves के अंदर जो भी गैंग्लिया हैं और क्रेनियल नर्व्स हैं वो सारी इस न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनती है। तो एक्चुअली आपके पास जो क्रेनियल गैंग्लियाज हैं, गैंग्लियाज का मतलब क्या होता है कि सेल बॉडीज़ जो न्यूरॉन की है उन्हें हम गैंग्लिया कहते हैं। तो सेल बॉडी जो न्यूरॉन की होती है वो इस तरह से आपके पास जो क्रेनियल सेल बॉडीज़ होती हैं, क्रेनियल जो न्यूरॉन होते हैं, यानी कि आपके ब्रेन के अंदर जो न्यूरॉन होते हैं उनकी सेल बॉडीज़ वो इन इनसे बनती हैं, वो यहाँ पर इन सेल से बनती है। एड्रेनल मेडुला के अंदर कुछ क्रोमाफिन सेल्स जो है वो इससे बनते हैं और एड्रेनल मेडुला एक्चुअली ये एड्रेनल ग्लैंड का जो पार्ट है मेडुला, जिसके अंदर से एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन रिलीज होते हैं, उसका जो पार्ट है आपके पास वो यहाँ पर इस, इससे बनेगा। उसके बाद डोर्सल रूट गैंग्लिया यानी कि सेंसरी जो गैंग्लिया हैं, सेंसरी नर्व्स आ रही हैं जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो सेंसरी नर्व्स आ रही आ रही हैं जो कि डोर्सल साइड से आती हैं, उनके जो गैंग्लिया हैं वो यहाँ से बनेंगे। साथ में मेलेनोसाइट ये पिगमेंट प्रोड्यूसिंग सेल्स होते हैं जो कि यहाँ से आपके स्किन के अंदर पिगमेंट को प्रोड्यूस करते हैं, ये सेल्स यहाँ से अराइज होंगे। स्केलेटल एंड कनेक्टिव टिश्यूज़ जो है जैसे कि कार्टिलेज, बोन, कनेक्टिव टिश्यू, ये सारे आप एक्चुअली फेस के, सिर्फ फेस के अंदर ये कार्टिलेज और बोन जो है वो इससे बनेंगी। तो आपके फेस के अंदर जो भी बोन्स हैं, जो भी कार्टिलेज हैं, वो न्यूरल क्रेस्ट सेल से बने हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर टीथ जो हैं, कुछ टीथ वो भी इन न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनते हैं। स्मूथ मसल के अंदर अगर बात करें तो smooth muscle cells of the cardiovascular system, cardiovascular system के स्मूथ मसल वाले स्मूथ जो मसल्स हैं वो एक्चुअली यहाँ से न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनते हैं। श्वान सेल्स जो कि माइलिन को बनाते हैं वो श्वान सेल्स यहाँ से बन रहे हैं और वो जाकर एक्सॉन पर लग जाते हैं जो कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंदर मौजूद होते हैं। उसके बाद आपके पास आता है enteric nervous system. Enteric nervous system हम उस नर्वस सिस्टम को कहते हैं जो कि आप आपकी जीआईटी यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक को कंट्रोल करता है। आपके डाइजेस्टिव सिस्टम का जो पूरा ट्रैक है उसके अंदर भी मूवमेंट होती रहती है और उसके अंदर भी उसको भी कुछ उसका खुद का ही एक नर्वस सिस्टम होता है जो कंट्रोल कर रहा होता है, जिसे हम एंटेरिक नर्वस सिस्टम कहते हैं। तो ये nervous system actually enteric nervous system ये इन न्यूरल क्रेस्ट सेल से बनता है। लास्ट में हम छोटे से टॉपिक की बात कर लेते हैं जो कि है ऑर्गेनोजेनेसिस। ऑर्गेनोजेनेसिस का मतलब है कि ऑर्गन की फॉर्मेशन, ऑर्गन की जेनेसिस यानी कि फॉर्मेशन। तो ऑर्गन बनना आपके जो भी एम्ब्रियो मौजूद है उस एम्ब्रियो के अंदर ऑर्गन की डेवलपमेंट को हम ऑर्गेनोजेनेसिस कहते हैं। तो organ formation in developing embryo is called organogenesis which begins with the third week of human embryo. तो ये थर्ड वीक के अंदर डेवलप होता है प्रेगनेंसी के अंदर, फर्टिलाइजेशन के थर्ड वीक के अंदर ये जो है ऑर्गेनोजेनेसिस स्टार्ट होता है। Continue until until the eighth week, और एट्थ वीक तक ये कंटिन्यू रहता है और उसके बाद जो है वो ग्रोथ शुरू हो जाती है। तो ग्रोथ होने तक डेवलपमेंट होती है और डेवलपमेंट के अंदर आपके पास ऑर्गन बनते हैं। अब थ्री लेयर्स जो होती हैं, the three germ layers of the embryo, endoderm, mesoderm and ectoderm give rise to various organ tissues. तो इन ये तीनों जो लेयर्स हैं, ये तीनों लेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ऑर्गन्स को बनाने में, साथ में टिश्यूज़ को बनाने में। हमने अब जो neurulation पढ़ा है, ये neurulation भी एक ऑर्गेनोजेनेसिस का एक टाइप है और इस neurulation के साथ ही बाकी बहुत सारे ऑर्गन्स जो है वो साथ में ही बन रहे होते हैं। ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसके अंदर डिफरेंट ऑर्गन्स जो है वो एक ही टाइम पे बन रहे होते हैं। इसको पढ़ना बहुत जो है वो कॉम्प्लेक्स है, इसीलिए ये आपके पास यहाँ पर डिस्कस नहीं किया गया है। अब organogenesis का बेसिक इंट्रोडक्शन आपकी बुक के अंदर यहाँ पर दिया गया है। अब बाकी सारे ऑर्गन्स जो है वो किस तरह से बनेंगे और वो पूरा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस जो है वो आपको डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कंट्रोल ऑफ डेवलपमेंट को स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।